टॉपिक है वो हमारे पास है distance and displacement. याद रखें कि ये जो टॉपिक है इससे हमेशा जो है ईटा हो या एमडीकेट हो, दोनों में से एक एक MCQs हमारे पास हर साल आता है। सो, सबसे पहले what is distance and what is displacement. Suppose हमारे पास एक बॉडी है, वो मूव कर रही है, यहाँ से स्टार्ट होकर पॉइंट ए से स्टार्ट होती है और पॉइंट पी पर आ जाती है और इसकी जो पाथ है वो हमारे पास कुछ यू है। ये बॉडी यहाँ से स्टार्ट हो गई, point one two three four five और एंड पर आ गई पॉइंट बी पर। सो ये जो पाथ है, ये जो distance इसने कवर की है, इसको हम कहेंगे क्या? इसको हम कहेंगे distance. ये जो एक्चुअल पाथ है ये हमारे पास क्या है, इसको हम कहते हैं distance. सो जब भी हमारे पास बॉडी मूव करेगी उसको हम कहेंगे कि ये बॉडी जो है क्या कर रही है, distance कवर कर रही है। इसी तरह फॉर एग्जांपल ये बॉडी अगेन एक अनदर पॉइंट ए से स्टार्ट होती है, पहले पॉइंट पी पर जाती है, पॉइंट बी के बाद पॉइंट सी पर जाती है, तो इसको हम कहेंगे कि ये पॉइंट बी से फॉर एग्जांपल थ्री मीटर है, ये इसने कवर की है four metre. So point A से बी फिर बी से सी तक ये जो सारा एक्चुअल पाथ है इसको हम कहेंगे, इसको हम कहेंगे distance. सो distance हमारे पास क्या हो गई, distance हमारे पास हो गई three plus four is equal to seven metre. सही है, ये हमारे पास हो गई distance. तो distance हम किस चीज़ को कहते हैं, distance हम कहते हैं एक्चुअल पाथ को। इसी तरह फॉर एग्जांपल अगेन ये बॉडी ए स्टार्ट हो गई, ए से बी पर आ गई, बी से सी पर और सी से डी पर, ये चारों अगर हमारे पास फाइव मीटर हो तो इस ये जो एक्चुअल पाथ है five metre five metre five metre, यानी five plus five plus five जो एक्चुअल लेंथ है हमारे पास एक्चुअल पाथ का जो फिफ्टीन मीटर है, ये हमारे पास क्या है, ये हमारे पास हो गई distance. So it is clear that distance is the actual path followed by a body during its motion. अब अगर एक और एग्जांपल भी ले लेता हूँ, अगर ये बॉडी है ये यहाँ से स्टार्ट हो जाती है और ये इस सर्कल में एक चक्कर लगाती है और फिर इसी पॉइंट पर दोबारा आ जाती है, तो ये जो सरकमफ्रेंस ऑफ the circle है जो सी है, ये हमारे पास क्या हो गई, distance.
सही है, ये हमारे पास क्या हो गई, ये हमारे पास हो गई distance. सो distance हमारे पास किस चीज़ के बराबर है, ये हमारे पास सी के बराबर है। और याद रखें कि डी, Distance को हम डिनोट करते हैं एस से और डिस्प्लेसमेंट को हम डिनोट करते हैं डी से। अब ये जो सरकमफ्रेंस है ये हमारे पास बराबर, फॉर एग्जांपल ये हमारे पास अगर वन मीटर रेडियस है, सरकमफ्रेंस हमारे पास बराबर होता है टू पाई आर, तो यहाँ पर distance हमारे पास आ जाएगी टू पाई आर वन है, so two multiply three point one four six point two eight हमारे पास आ गई distance. अब चलिए डिस्प्लेसमेंट की बात करते हैं। यहाँ पर ए से स्टार्ट होकर B sir, initial point A है, फाइनल पॉइंट बी है। अगर मैं इनिशियल और फाइनल पॉइंट को सीधा मिला लूँ तो इसको मैं कहूँगा डिस्प्लेसमेंट। डिस्प्लेसमेंट हमारे पास क्या हो गई, डिस्प्लेसमेंट हमारे पास हो गई, डिस्प्लेसमेंट हमारे पास हो गई shortest path, shortest path. Actual path को हम distance कहते हैं, शॉर्टेस्ट पाथ को हम डिस्प्लेसमेंट कहते हैं। आ, अब ये जो पॉइंट ए था, बॉडी ए थी, ये जो बॉडी ए से स्टार्ट होकर बी पर, बी बी सी पर गई थी, यहाँ पर distance हमारे साथ सेवन मीटर था, लेकिन अगर मैं इस ए और सी को डायरेक्टली ज्वाइन कर लूँ तो ये हमारे पास शॉर्टेस्ट पॉइंट हो गई। सो इस शॉर्टेस्ट पॉइंट को हम क्या कहेंगे, शॉर्टेस्ट डिस्प्लेस को हम क्या कहेंगे, शॉर्टेस्ट पाथ को, इसको हम कहेंगे डिस्प्लेसमेंट। सो यहाँ पर मेरे पास डिस्प्लेसमेंट हो गई, इसको मैं नाम दूंगा एक्स। एक्स। अगर मेरे पास एक दो वेक्टर्स हो, इसको हमने ऐड की है और तो तीसरा वेक्टर हमें गिवन है, तो इसको अगर मैं एक्स्ट्रा वेक्टर चैप्टर में हम इसको कवर करेंगे, ये हमारे पास ए था थ्री मीटर, बी था मेरे पास फोर मीटर। अगर मैं ये हाइपोटेन्यूज फाइंड करना चाहता हूँ, सपोज जो मेरे पास एक्स है, तो ये मेरे पास किस तरह आएगा, x is equal to, suppose ये हमारे पास ए बी सी हो, तो ये हमारे पास आ जाएगा ए बी स्क्वायर प्लस ये वाला distance B C square plus two A B B C cos theta. ये ए बी बी सी के बीच जो एंगल है ये हमारे पास क्या है, कास थीटा। यहाँ पर मैं ए बी लगा लेता हूँ थ्री और इसके बाद under root three square plus B C मेरे पास है four metre, four square plus two A B, cos हमारे पास नाइन्टी है, नाइन्टी डिग्री, और कास नाइन्टी हमारे पास किस चीज़ के बराबर है, कास नाइन्टी हमारे पास बराबर है ज़ीरो, आ, तो ये वाला टर्म ज़ीरो हो जाएगा। रीज़न इसका क्या है कि हमारे पास एंगल नाइन्टी है और कास नाइन्टी हमारे पास बराबर है ज़ीरो की, तो three square plus four square nine plus sixteen twenty five under root twenty five is equal to five metre. So ये जो एक्स है ये क्या है, ये हमारे पास है फाइव मीटर।
सही है। अब यहाँ पर जो है ये हमारे पास Distance थी 15 मीटर। अगर इनिशियल और एंड पॉइंट को डायरेक्टली मैं ज्वाइन कर लूँ तो यहाँ पर मेरे पास डिस्प्लेसमेंट आ जाएगी 5 मीटर। इसी तरह इस सर्कल में देख ले, इनिशियल पॉइंट यही है, फाइनल पॉइंट यही है, यहाँ से स्टार्ट स्टार्ट होकर यहाँ पर आ जाती है। सो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट यहाँ पर क्या होगी, ज़ीरो होगी। सो इसी तरह एक और पॉइंट है, अगर हमारे पास ये बॉडी पॉइंट ए है, एक बॉडी मूव कर रही है पॉइंट बी तक, तो ये मेरे पास एक्चुअल पाथ है, ये मेरे पास शॉर्टेस्ट पाथ है, ये एस भी है, ये डी भी है, ये Distance भी है, ये डिस्प्लेसमेंट भी है। सो आ, हमारे पास क्या होती है, अगर इस इन सब पॉइंट्स को अगर मैं देख लूँ तो मेरे पास डिफरेंट आइडियाज़ आती है, डिफरेंट पॉइंट्स आती है। ये देख लें, इस केस में मेरे पास डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो थी और Distance हमारे पास थी, तो हमारे पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट एक केस में ज़ीरो थी और ये जो Distance है हमारे पास, ये मेरे पास आई थी 6.28। ये अगर देख लिए, अगर हमारे पास 5 मीटर है तो हमारे पास आ, जो Distance है वो डिस्प्लेसमेंट भी 5 मीटर है और Distance भी हमारे पास क्या है, यानी दोनों मेरे पास क्या है, सेम सेम है। इस केस में देख ले, Distance हमारे पास 7 मीटर थी और डिस्प्लेसमेंट मेरे पास क्या हो गई, सेवन मीटर हो गई। तो इससे नतीजा हम क्या अखज़ कर सकते हैं, ये देख लें कि हमारे पास जो डिस्प्लेसमेंट है, ये हमारे पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट, ये मेरे पास क्या है, Distance. अब ये देख ले, ये डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो थी, ये 6.8, ये 5 थी, ये 7, ये 5 थी, ये 7, सही है। अब इसका नतीजा ये है कि हमेशा हमारे पास डिस्प्लेसमेंट क्या होगी, डिस्प्लेसमेंट हमेशा हमारे पास कम होगी, किस चीज़ से, Distance. अगर ज़्यादा से ज़्यादा होकर क्या हो जाती है, ये एक दोनों के बराबर हो जाती है। So we will use this sign, ये साइन इस साइन और इन साइन के कम्बिनेशन के लिए हम ये साइन यूज़ करते हैं। ये है इक्वल एंड लेस देन, या तो हमारे पास डिस्प्लेसमेंट Distance के बराबर होगी जो इस केस में है, और या हमारे पास इससे कम होगी। सो ये MCQs के लिए आप लोग याद रखें कि डिस्प्लेसमेंट हमारे पास जो है Distance से कम होती है या Distance के बराबर होती है। This is the much important. ये हमारे पास वो केस था जहाँ पर डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो था और Distance नहीं थी। ये वो केस थे जहाँ पर Distance और डिस्प्लेसमेंट दोनों बराबर थे। MCQs में पूछ लें कि एक बार कौन सी मोशन में Distance डिस्प्लेसमेंट की बराबर होती है, तो याद रखें जब बॉडी वन ही लाइन एक लीनियर मोशन करती है, स्ट्रेट लाइन में मूव करती है। इसी तरह ये देखें, जब हमारे पास बॉडी कर्विलीनियर मतलब पाथ लीनियर ना हो, तब हमारे पास जो है Distance हमारे पास डिस्प्लेसमेंट की ज़्यादा होगी, और इस केस में डिस्प्लेसमेंट हमारे पास जब सर्कल में मूव करती है तब ज़ीरो होगी। सो ये थी हमारे पास Distance और डिस्प्लेसमेंट।
इसके अलावा अगर मैं बात कर लूँ, इसको मैं मिटा देता हूँ, कुछ बातें हैं इस जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए। एक हमारे पास है distance और एक हमारे पास हो गई डिस्प्लेसमेंट। सो इन दोनों की रिलेशन क्या है, Distance और डिस्प्लेसमेंट का, कि जो डिस्प्लेसमेंट है हमारे पास, डिस्प्लेसमेंट जिसको हम डी से डिनोट करते हैं, ये हमेशा हमारे पास एस से कम होगी या एस से बराबर होगी। ये हो गई एक बात। दूसरी बात आप लोग याद रखें कि ये जो distance है हमारे पास, ये हमारे पास स्केलर है और ये हमारे पास क्या है, वेक्टर है। वेक्टर मीन कि डिस्प्लेसमेंट की हमेशा इस तरह डायरेक्शन होगी। ये एक वेक्टर था, ये हमारे पास दो वेक्टर हो गए और ये हमारे पास इसका तीन वेक्टर हो गए। सो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास क्या है, वेक्टर है। आ, तीसरी पॉइंट ये रखे कि यह पर अगर देख ले कि डिस्प्लेसमेंट हमारे पास ज़ीरो आई थी। सो डिस्प्लेसमेंट हमारे पास याद रख ले कि it can be zero, हमारे पास ज़ीरो हो सकती है। और distance हमारे पास क्या है, हमारे पास distance जो है ये हमारे पास होगी कांट बी ज़ीरो। जब भी बॉडी मूव करती है ये कुछ ना कुछ distance कवर करेगी। सो इसी वजह से ये हमारे पास ज़ीरो नहीं हो सकी। और डिस्प्लेसमेंट जो है एक बॉडी स्टार्ट हो जाती है तो ये पॉसिबिलिटी है कि वो दोबारा उसी पोजीशन पर आ जाए, इसी वजह से ये हमारे पास ज़ीरो हो सकती है। इसी तरह ये हमारे पास distance जो है निगेटिव नहीं हो सकती, जबकि डिस्प्लेसमेंट हमारे पास निगेटिव हो सकती है। अगर डायरेक्शन अपोजिट हो तो तब इसको हम कहेंगे कि ये हमारे पास निगेटिव है। इसी तरह अगर मैं यूनिट्स की बात कर लूँ तो इसके हमारे पास एसआई यूनिट मीटर है, इसका भी एसआई यूनिट मीटर है। इसके अलावा मीटर के अलावा सेंटीमीटर, माइक्रोमीटर, आंगस्ट्रॉम और, और भी फर्मी, ये सारे हमारे पास क्या है, इन दोनों की हमारे पास ये हमारे पास यूनिट्स है distance और डिस्प्लेसमेंट की। लेकिन याद रखें यहाँ पर कि लाइट ईयर जो है, लाइट ईयर हमारे पास वो भी distance का यूनिट है और इसका डायमेंशन भी हमारे पास एल होगा। रीज़न ये है कि लाइट ईयर हमारे पास क्या है, the light year हमारे पास है distance covered by light in one year. Light जो है एक साल में जितनी distance कवर करती है उसको हम कहते हैं लाइट ईयर, और इसकी डायमेंशन हमारे पास क्या होगी, एल होगी। सो ये हमारे पास कुछ पॉइंट्स थे distance और डिस्प्लेसमेंट के बारे में जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए। इसके अलावा अगर आपसे पूछ ले <clears throat> कि फॉर एग्जांपल हमारे पास बॉडी मूव कर रही है सर्कल में और इस बॉडी ने जो है या क्लाक है आ, वो मूव कर रही है और वो यहाँ से स्टार्ट होकर एक cover of the circumference cover कर लेती है, one by four of the circumference body cover कर लेती है, one by four of circumference.
तो आप फाइंड कर लें, हमारे पास क्या फाइंड कर लें, Distance divide by displacement. ये मेरे पास Distance और ये मेरे पास डिस्प्लेसमेंट, इसकी रेशो फाइंड कर ले। तो यहाँ पर मेरे पास रेशो किस चीज़ के बराबर होगी। इस तरह अगर एक बॉडी लाइन में मूव करती है तो इसकी Distance divide by displacement, एक बॉडी यहाँ से स्टार्ट होकर यहाँ पर आ जाती है, फिर उसकी Distance divide by displacement क्या होगी। या हमारे पास एक बॉडी जो है सर्कल में मूव करती है और वो यहाँ से आकर यहाँ तक आ जाती है, फिर क्या होगी। सो ये हमारे पास वन टू थ्री फोर केसेस है जो आप लोगों को याद रखनी चाहिए। आ, चलिए इसको करते हैं। यहाँ पर अगर आप लोग देख ले तो मेरे पास आ, जो एक्चुअल पाथ है, फॉर एग्जांपल अगर हम कहें कि बॉडी यहाँ से स्टार्ट होकर सेंटर पर आ जाती है, फिर यहाँ पर आ गई और रेडियस जो है वो हमारे पास वन मीटर है। तो यहाँ पर देख ले actual path one metre plus one metre, तो मेरे पास क्या हो गई one plus one, actual path मेरे पास जो है टू मीटर है। So this is two metre. अगर मैं डी फाइंड करता हूँ तो ये मेरे पास शॉर्टेस्ट पॉइंट है। अगेन ये वाला जो आ, काम हमने किया है, ये वाला जो सोल्यूशन किया है, इसी तरह अगर ये डी फाइंड कर लेंगे तो डी मेरे पास आ जाएगा one square plus one square और नाइन्टी है तो उसको करने की ज़रूरत नहीं है, वन प्लस वन टू, तो मेरे पास आ जाएगी under root two. So the ratio will be two divide by under root two. अगर मैं डी बाई एस लिखूँ तो डी बाई एस के फॉर्म में under root two by two होगी। This is the ratio. अगर बॉडी जो है स्ट्रेट लाइन में मूव करती है तो जितना एस होगा उतना डी होगा, so the ratio will be one ratio one. अगर बॉडी सर्कल में मूव करती है तो हमारे पास जो एस होगी, अगर हमें गिवन हो कि आर मेरे पास वन मीटर है तो हमारे पास जो Distance होगी वो हमारे पास बराबर होगी सरकमफ्रेंस की। सरकमफ्रेंस बराबर है टू पाई आर और आर मेरे पास यहाँ वन है, पाई हमारे पास थ्री पॉइंट वन है, six point two eight divide by D. D हमारे पास क्या है, डी हमारे पास जो है वो है डिस्प्लेसमेंट। सो इस केस में हमारे पास क्या है, डिस्प्लेसमेंट ज़ीरो है क्योंकि बॉडी यहाँ से स्टार्ट होकर दोबारा यहाँ पर आ गई। सही है, तो हमारे पास ये रेशो बन जाएगी two pi r divide by zero, six point two eight divide by zero. अब अगर आपसे कहे कि ये बॉडी है उसने यहाँ से पॉइंट ए से स्टार्ट होकर पॉइंट पी पर आ गई और आप रेशो पॉइंट कर ले Distance टू डिस्प्लेसमेंट, तो देखिए यहाँ पर कितना Distance होगा। ये जो Distance एक्चुअल पाथ है बॉडी की, इसको हम कहते हैं Distance. ये हमारे पास होल सरकमफ्रेंस है और ये हमारे पास हाफ ऑफ the circumference है। सरकमफ्रेंस हमारे पास बराबर है टू पाई आर और ये इसका हाफ, ये हमारे पास होल सरकमफ्रेंस, इसका हाफ जो है ये एक्चुअल Distance है और डायमीटर हमारे पास क्या है डी। सो ये टू अगर इस टू के साथ कैंसिल हो जाएगा, मेरे पास आ जाएगा five r divide by D और डी बाई एस हमारे पास क्या हो जाएगा, डी बाई एस मेरे पास हो जाएगा डी बाई फाइव आर।
सही है। अब ये हमारे पास एक आर है, ये दूसरा आर है और इसको हम कहते हैं डिस्प्लेसमेंट। अब अगर मैं देख लूँ तो ये डी की बजाय मैं टू टाइम्स are लिख सकता हूँ, तो इस इक्वेशन मेरे पास ये एस बाई डी कुछ इस तरह बनेगा कि pi r divide by two r, r cancel with r, we will get five divide by two, और ये एस बाई डी है जो डी बाई एस मेरे पास बन जाएगा टू बाई फाइव। सही है। सो ये हमारे पास आपने वो हमसे ऑप्शन ठीक करना है जो हमारे पास गिवन हो। ये अगर डी डायमीटर के फॉर्म में गिवन है डी बाई पाई आर, अगर रेडियस की फॉर्म में गिवन हो तो फिर मेरे पास जो है टू बाई पाई आ जाएगी, यहाँ पर रेडियस है ही नहीं। सही है, क्योंकि ये cancel r cancels with r. So ये हमारे पास थी distance एंड डिस्प्लेसमेंट। सही है, ये हमारे पास थी distance एंड डिस्प्लेसमेंट। एक पॉइंट और है वो भी यहाँ पर मैं कर लेता हूँ क्योंकि उसको दोबारा करना चाहिए, उसको दोबारा कर लेंगे। स्पीड और वेलोसिटी इंशाल्लाह वो अगले लेक्चर में कवर करेंगे। So this was all about distance and displacement. अगर कोई MCQs में मसला।